नमस्कार दोस्तो आज हम बात करेंगे जीमेल की जीमेल तो सब जानते ही होंगे इस दुनिया में 1.8 बिलियन यानि लगभर 180 करोड लोग ऐसे हैं जो जीमेल यूज करते हैं यूज तो करते हैं लेकिन उन में से कुछ ही लोग ऐसे हैं जिनको पता है कि एफेक्टिवली जीम के सॉलूशन से हमारे पास प्रमोशनल मेल बहुत आते हैं जिसकी वज़े से हमारा अकाउंट फुल हो जाता है और एक एक करके डिलीट करना इस नौट एजी टास्क सबको एक साथ कैसे डिलीट करें ये बहुत आसाल है सबसे पहले आपने अपन किया और फिल लॉग इन कि पिर अपने से मेरे बहुता हमारे तो इसमें मेरे कुछ इंपॉर्टेंड मेल भी डिलीट हो सकते हैं आपको करना क्या है करना ये है कि आप प्रमोशनल शोशल अपटेट्स और फूरम अब हो सकता है कि ये सारे टैब्स आपके पास शोर ना हो रहे हूं तो इसके लिए आön आपको जाना है settings में, यहाँ आपको see all settings का option दिखेगा, उसे open करें, फिर inbox के tab पर click करें, अब यहाँ आपको options दिखाई दे रहे होंगे, इन में से जो भी आप on रखना चाहते हैं, वही आपको आपके Gmail के main page पर दिखाई देंगे, प्राइमरी को आप change नहीं कर सकते हैं, यह मैं promotional को छोड़कर बाकी सब off कर देता हूं, और scroll down करके save कर देता हूं, आप देखिए, यह प्राइमरी के साथ सिर्फ promotional का tab show कर रहा है, मैं वापस जाकर setting change कर देता हूं, और पहले की तरह सारे tab on कर देता हूं, अब मुझे वापस सारे tabs show हो रहे हैं, प्रमोशनल पर मैं आपको show करेगा, select all करके आप delete कर सकते हैं, ऐसे ही जब आप social पर click करेंगे, तो social media से related mails आपको सारे show करेगा, यह सब भी आप एक ही भार में select all करके delete कर सकते हैं, एक बात और, select all में सिर्फ एक page के सारे mails ही select होते हैं, तो अगर आपकी settings में, page पर 50 mails का limit set है, तो settings में जाकर आप इसको 100 कर सकते हैं, तो एक बार में आपके 100 mails delete हो जाएंगे, तो है न कितना आसान तरीका mails को organize करने का, कल आपको मैं Gmail का एक और बहतरीन tip दूगा, कि आप confidential mail, password के साथ कैसे बेज सकते हैं, जब भी receiver mail open करेगा, तो आपके पास एक OTP जाएगा, उस OTP के बिना वो mail नहीं देख पाएगा, तो जुड़े रहिए, details में बताऊंगा, कैसे होगा ये सब, तब तक नई नई जानकारी के लिए subscribe, like, share, element करते रहिए